नमस्कार, आज की नागपुर हलचल में मैं ऐश्वर्या शिंदे आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर।
अनाज और संबंधित वस्तुओं पर 18 जुलाई 2022 से जीएसटी के दायरे में लाया जा रहा है। व्यापार और उद्योग क्षेत्र के प्रतिनिधियों और राज्य भर से उनके व्यापार संघों ने भारतीय उद्योग व्यापार मंडल नई दिल्ली द्वारा दिए गए 16 जुलाई के एक दिवसीय टोकन व्यापार बंद का समर्थन करने का संकल्प लिया। अखिल Maharashtra व्यापारी महासभा का आयोजन संयुक्त रूप से वाशी में chamber of association of Maharashtra industry and trade और grain rice oil merchant association द्वारा वाशी में संयुक्त रूप से किया गया था। बैठक को संबोधित करते हुए कैमिट के अध्यक्ष डॉक्टर दीपेन अग्रवाल ने कहा कि 2017 में जीएसटी के लागू होने के समय ये आश्वासन दिया गया था कि पूर्ववर्ती बिक्री कर, उत्पाद शुल्क और मूल्यवर्धित कर व्यवस्था के तहत छूट प्राप्त वस्तुओं को जीएसटी के तहत कर से मुक्त रखा जाएगा। आज व्यापारी समुदाय और नागरिक महसूस कर रहे हैं कि सरकार गैर ब्रांडेड खाद्यान्न और अन्य संबंधित वस्तुओं पर 5% जीएसटी लगाकर अपना वादा नहीं निभा रही है। अंतर्राष्ट्रीय मादक पदार्थ विरोधी दिन के उपलक्ष्य में गुरुवार को नागपुर पुलिस आयुक्तालय की ओर से national fire college auditorium hall में मादक पदार्थ विरोधी दिन मनाया गया। इस दौरान इस प्रोग्राम का लाइव टेलीकास्ट कर करीब 12 कॉलेजों के छात्र छात्राओं को इसका सीधा प्रसारण किया गया। इस दौरान करीब 1000 छात्रों ने इस प्रसारण को देखा। इसी के साथ ही एनडीपीएस दस्ते द्वारा एक छोटा सा वीडियो भी बनाया गया, जिसे यूट्यूब और फेसबुक सहित सोशल मीडिया के अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर जारी कर स्कूल कॉलेजों में जाने वाले विद्यार्थियों में नशे से होने वाले दुष्परिणामों के बारे में जन जागृति की गई। इस कार्यक्रम का उद्घाटन ज्वाइंट सीपी अस्वती दोरजे के हाथों हुआ। इस अवसर पर डीसीपी चिन्मय पंडित, मानसिक चिकित्सक डॉक्टर श्रेयस मगिय, समुपदेशक विशेषज्ञ अभिजीत सेन गुप्ता मुख्य रूप से उपस्थित थे। इस दौरान शहर के विभिन्न पुलिस थाना अंतर्गत एनडीपीएस अधिनियम के तहत 7 मामलों में जब्त करीब 80 लाख रुपए मूल्य के 529 किलोग्राम गांजे को ड्रग्स डिस्पोजल कमेटी के समक्ष भांडेवाड़ी में नष्ट किया गया। आने वाली 17 जुलाई 2022 को राष्ट्रीय रिपब्लिकन पार्टी की पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक पुणे के भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर भवन, मालधक्का चौक, पुणे रेलवे स्टेशन के पास होने जा रही है। राष्ट्र एवं राज्य की वर्तमान स्थिति को मद्देनजर रखते हुए भारत के संविधान सम्मान पर इस बैठक में चर्चा होगी। आगामी चुनावों पर भी इस बैठक में फोकस किया जाएगा। बैठक की अध्यक्षता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अन्ना कटारे करेंगे। राष्ट्रीय एवं राज्यों के पदाधिकारी इस बैठक में भाग लेना अनिवार्य है। पुणे जिलाध्यक्ष एवं बैठक के संयोजक सचिन साबले ने इस महत्वपूर्ण बैठक में सभी पदाधिकारियों को भाग लेने का आह्वान किया है। ये जानकारी मीडिया प्रभारी Maharashtra राज्य भागवत लांडगे ने दी है।
Maharashtra में पिछले एक सप्ताह से बारिश ने कहर मचा रखा है। राज्य का जनजीवन अस्त व्यस्त है और भारी बारिश के कारण बाढ़ जैसी स्थिति बन गई है। ऐसे में कई लोगों की जानें भी गई है। इस मुद्दे को लेकर शिवसेना Eknath Shinde सरकार के खिलाफ मुखर हो गई है। शिवसेना नेता sanjay raut ने Maharashtra के मुख्यमंत्री Eknath Shinde पर हमला करते हुए कहा है कि राज्य में सरकार नाम की कोई चीज ही नहीं है। उन्होंने कहा कि जब Maharashtra में बारिश कहर बरपा रही है तब गवर्नर कहाँ है पता नहीं। sanjay raut ने दावा किया है कि Maharashtra में सरकार का अस्तित्व ही नहीं है, क्योंकि वर्तमान में Eknath Shinde के नेतृत्व वाली सरकार अवैध है। उन्होंने सवाल करते हुए कहा कि ऐसे हालात में जब राज्य में बारिश अपना कहर बरपा रही है, गवर्नर कहाँ है। sanjay raut ने कहा कि भारी बारिश के कारण राज्य में कॉलरा का प्रकोप बढ़ गया है, इससे लोगों की मौतें भी हो रही है। उन्होंने कहा कि Maharashtra में फिर से लॉकडाउन की स्थिति बन गई है, करीब 100 लोग की बाढ़ के कारण मौत हो गई है। गुरुवार को शिवसेना के राज्यसभा सांसद व नागपुर जिला प्रभारी sanjay raut नागपुर पहुंचे। इस अवसर पर शिवसेना पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। नागपुर के संगठन में फेरबदल से स्थानीय शिवसेना के नेताओं में उपजे विवाद को लेकर राउत के नागपुर आने की बात कही जा रही है। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल हेती में पूरे हर्षोल्लास से साई उत्सव एवं गुरु पूर्णिमा पर्व मनाया गया। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने अरविंद बुरुलेवार, वंदना यादव, वंदना बारापात्रे, मीनाक्षी वैद्य, मंजूषा साटरकर, स्मिता अटलकर सहित सभी शिक्षकों की उपस्थिति में माता सरस्वती, वेदव्यास एवं साई बाबा की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया। विद्यार्थियों ने गुरु पर आधारित समूह गान एवं समूह नृत्य प्रस्तुत किया। कार्यक्रम का संचालन रंजना ठाकुर ने किया। प्राचार्य ने अपने संबोधन में गुरु शिष्य परंपरा का बखान करते हुए एवं आदि शंकराचार्य, वेदव्यास, समस्त संत महात्माओं का जिक्र करते हुए सदगुरु की वर्णन किया। उन्होंने भारतीय संस्कृति एवं सभ्यता की श्रेष्ठता का भी उल्लेख किया तथा पाश्चात्य संस्कृति को आंख मूंदकर अपनाए जाने पर दुख व्यक्त किया। सभी कक्षा के विद्यार्थियों ने भी पूरी श्रद्धा के साथ पर्व में अपनी भागीदारी निभाई। अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने सभी को गुरु पूर्णिमा की शुभकामनाएं दी। भक्ति से ही चमत्कार होते हैं, ये उद्गार परम पूज्य आचार्य विशुद्ध सागर जी के परम शिष्य परम पूज्य मुनि श्री प्रशम सागर ने अपने उद्बोधन में श्री पार्श्वनाथ दिगंबर जैन मोठे मंदिर के इंद्र भवन में वीर शासन जयंती एवं वर्षायोग कलश स्थापना के अवसर पर कहे। उन्होंने आगे कहा कि भगवान महावीर को केवल ज्ञान होने के बाद गंडर के अभाव में 66 दिन तक मौन विहार करते हुए राजगृह में आए। वहां आशा सजय के पूर्णिमा के दिन महातेजस्वी विप्रश्रेष्ठ इंद्रभूति गौतम अग्निभूति वायुभूति तथा कौंडेय पंडित इंद्र की प्रेरणा से भगवान महावीर के समोशरण में आए, जिन्होंने धर्म का वास्तविक स्वरूप समझने के बाद वस्त्रादि का त्याग कर संयम धारण कर लिया। तब आज के दिन से उन्हें गौतम गणधर द्वारा भगवान महावीर की दिव्य ध्वनि अनक्षरी दुंदुभी के समान गंभीर तथा एक योजन तक फैलाने वाली थी।
महावीर भगवान को संपूर्ण केवल ज्ञान था। इस प्रकार भगवान महावीर की वाणी वितरागता से ओतप्रोत थी। उनकी वाणी सर्वांग आत्म प्रदेशों से निकलती थी। वह वाणी निरक्षरी एवं ओमकार रूप थी, फिर भी सभी प्राणी अपने अपने भाषा में समझ लेते थे। श्रावण कृष्ण प्रतिपदा से युग आरंभ हुआ। परम पूज्य मुनि श्री अनुपम सागर ने कहा कि सूरज से रात का अंधेरा नष्ट हो जाता है। किदवई हाई स्कूल और जूनियर कॉलेज आसीनगर टेका में सत्र 2021-22 के लिए 10वीं और 12वीं के मेधावी छात्रों का अभिनंदन कार्यक्रम आयोजित किया गया। समारोह की अध्यक्षता Kidwai education and cultural society के अध्यक्ष वकील परवेज ने की, जबकि रऊफ शेख, अनवर सिद्दीकी विशिष्ट अतिथि थे। इस मौके पर बिलाल सिद्दीकी, जुल्फिकार अनीस अंसारी, फारूक अकबानी, शोएब वकील, नसीम अल्ताफ गोदिल, कासिम बेग उपस्थित थे। मुख्य अतिथि ने छात्रों का मार्गदर्शन किया। मेधावी छात्रों को पुष्पगुच्छ और उपहार दिए गए। वकील परवेज की ओर से छात्रों को पवित्र कुरान व नगद पुरस्कार भी दिया गया। लेक्चरर मोहम्मद जावेद अंसारी ने धन्यवाद प्रस्ताव रखा। प्रधानाचार्य नसीम गोदिलो ने ये जानकारी दी। पंकज चूक वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त के मार्गदर्शन में एवं निरीक्षक VK Tiwari के नेतृत्व में रेलवे सुरक्षा बल पोस्ट गोंदिया के सहायक उपनिरीक्षक SB Thapa व आरक्षक RK खोकर चोरी की घटनाओं में आरोपियों की खोजबीन हेतु तैनात थे। इस दौरान एक सर्च ऑपरेशन के समय एक फिरियादी 30 वर्षीय गोंदिया निवासी योगेश देवलाल ठाकरे RPF दस्ते के पुलिस कर्मियों को प्लेटफॉर्म 3 और 4 में मिला। उसने शिकायत करते हुए बताया कि वह 12 जुलाई को बालाघाट से गोंदिया एक ट्रेन में यात्रा कर रहा था। किसी कारण से उसे गोंदिया स्टेशन में ही रुकना पड़ा। स्टेशन में प्लेटफॉर्म नंबर 3-4 पर जाकर वह सो गया। उसके जेब में उसका मोबाइल रखा हुआ था तथा उसके बगल में ही एक व्यक्ति और सोया हुआ था। कुछ देर बाद जब नींद खुली तो उसे जेब में रखा उसका मोबाइल नहीं मिला। फरियादी को उस अज्ञात व्यक्ति पर शक हुआ। तत्पश्चात उसने साथी यात्रियों के साथ मिलकर रेलवे सुरक्षा बल गोंदिया आउटपोस्ट में जाकर शिकायत की और RPF अधिकारियों ने CCTV में फरियादी के बगल में सोए हुए व्यक्ति को फरियादी द्वारा बताए गए हुलिये के आधार पर CCTV के जरिए खोजबीन की। वह व्यक्ति जल्द दिखाई दिया। RPF दस्ते ने उसे पकड़ लिया और फिरियादी का मोबाइल बरामद कर उसे वापस लौटा दिया गया। भारतीय शिक्षण मंडल विश्वविद्यालय इकाई की ओर से श्री व्यास पूजा उत्सव के अवसर पर आयोजित सम्मान समारोह में महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने कहा कि ज्ञान का बहुतर और चारों ओर विस्तार करना चाहिए। विश्वविद्यालय के कस्तूरबा सभागार में 13 जुलाई को आयोजित कार्यक्रम में भारतीय शिक्षण मंडल विश्वविद्यालय इकाई की ओर से कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल का अंगवस्त्र, श्रीफल और पुष्पमाला प्रदान कर सम्मान किया गया। इस अवसर पर प्रोफेसर मनोज कुमार, प्रोफेसर अवधेश कुमार एवं डॉक्टर गोपाल कृष्ण ठाकुर मंचासीन थे।
विदित है कि भारतीय शिक्षण मंडल शिक्षा के क्षेत्र में राष्ट्रीय पुनरुत्थान के उद्देश्य से कार्यरत है। इसकी स्थापना सन 1969 में रामनवमी के दिन हुई थी। इसके मुख्य उद्देश्य में ही भारत की एकात्म जीवन दृष्टि पर आधारित तथा देश की सांस्कृतिक एवं ऐतिहासिक अनुभूति से उपजी राष्ट्र के समग्र विकास पर केंद्रित राष्ट्रीय शिक्षा नीति, पाठ्यचर्या व्यवस्था तथा शिक्षण विधि का विकास करना है। शिवसेना में फूट के चलते महाविकास आघाड़ी सरकार गिर गई और भाजपा के साथ शिंदे गुट की सरकार बन गई। नई सरकार बनने के बाद शिवसेना सांसद व प्रवक्ता sanjay raut नागपुर पहुंचे। चर्चा है कि यहां संगठन में गुटबाजी के चलते 2 दिनों के दौरे पर आए हैं। दोनों दिन वे शहर व जिले के पदाधिकारियों व शिवसैनिकों से चर्चा कर एकजुट रहने का संकल्प करवाने वाले हैं। पार्टी में बड़ी टूट के बाद उनके नागपुर आने से कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। स्थानीय पदाधिकारियों ने दावा किया है कि पार्टी संगठन में यहाँ किसी तरह का मतभेद या फूट नहीं है। एयरपोर्ट पर चर्चा के दौरान राउत ने कहा कि अभी राज्य सरकार अस्तित्व में नहीं है। मुख्यमंत्री व उप मुख्यमंत्री का नाम लिए बगैर ही केवल 2 लोगों की कैबिनेट हुई। 16 विधायकों की पात्रता के संदर्भ में हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही है। ऐसे में 19 जुलाई को मंत्रिमंडल की शपथ की चर्चा है। उन्होंने कहा कि अपात्र होते हुए भी मंत्री पद की शपथ लेते हैं तो वह संविधान विरोधी कहलाएगा। सत्ता के उलटफेर के बाद पहली बार सिटी आए राउत ने कहा कि महाविकास आघाड़ी सरकार ने जनता के हित में कई निर्णय लिए थे, जिन्हें ये सरकार बदल रही है। जर्जर इमारतों को लेकर हाई कोर्ट की ओर से भी कई बार आदेश जारी हुए हैं। हालांकि आदेशों के बाद कुछ समय तक कार्रवाई तो हुई, लेकिन वर्तमान में हो रही झमाझम बारिश के मद्देनजर जर्जर इमारतों से खतरा बढ़ने की बात भी मनपा प्रशासन केवल दर्शक बना हुआ है। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि बुधवार को हुई बारिश के बाद जर्जर इमारतों के हिस्सों के गिरने का सिलसिला देर रात तक चलता रहा। कुल 4 इमारतों के हिस्से धराशायी हो गए। इसमें जान माल का नुकसान तो नहीं हुआ, लेकिन आसपास की इमारतों के लिए खतरा जरूर बढ़ गया है। सूत्रों के मुताबिक सिटी में 300 से अधिक जर्जर इमारतें हैं। जर्जर इमारतों के खिलाफ कार्रवाई के लिए मनपा में अतिक्रमण विभाग का दस्ता कार्यरत है। प्रक्रिया के अनुसार जोनल कार्यालय की ओर से जर्जर इमारतों का सर्वे करने के बाद संपत्ति धारकों को नोटिस देकर ऐसी इमारतों की सूची अतिक्रमण उन्मूलन विभाग को कार्रवाई के लिए प्रेषित करना होता है। कुछ जोनल कार्यालय की ओर से सर्वे तो किया गया, लेकिन सर्वे की सूची मनपा मुख्यालय अतिक्रमण उन्मूलन विभाग को नहीं भेजी गई। इंदिरा गांधी शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय में अब तक 56 कॉक्लियर इम्प्लांट सर्जरी की जा चुकी है। इनमें 5 वर्ष तक के जन्मजात मूक बधिर बच्चों का समावेश है। विभाग प्रमुख जीवन बेदी ने गुरुवार को पत्रकारों से बातचीत में बताया कि यहाँ विदर्भ, मराठवाड़ा के अलावा मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ से भी इलाज कराने के लिए मरीज आते हैं।
उन्होंने बताया कि 15 दिन पहले 6 मूकबधिर बच्चों की कॉक्लियर इम्प्लांट सर्जरी सफलतापूर्वक की गई। इनमें सार्वे निखारे, विराज शिंदे, प्रियांशु लांडे, विराज आमले, देवांश बोरकर, अरीबा सैयद शामिल है। इसके ऑपरेशन में 6 लाख रुपए तक का खर्च होता है, लिहाजा गरीब लोग ऑपरेशन कराने में सक्षम नहीं है। ऐसे में केंद्र सरकार की ADIP योजना के तहत मुफ्त ऑपरेशन कराने की सुविधा प्रदान की गई है। डॉक्टर बेदी का कहना है कि ऑपरेशन के पश्चात बच्चा सामान्य बच्चों की तरह व्यवहार करने लगता है, उसके जीवन में किसी प्रकार की मुश्किलें नहीं आती है। उन्होंने कहा कि कॉक्लियर इम्प्लांट सर्जरी को लेकर लोगों में जागरूकता लाने की जरूरत है। कॉक्लियर इम्प्लांट एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, ये सीधे कान के अंदरूनी तंत्रिकाओं पर प्रभाव डालता है। बीते पूरे एक सप्ताह से बादल मूसलाधार बरस रहे हैं। हर दिन कभी रात तो कभी दिन में भले ही एक आध घंटे की धुआंधार बारिश हो रही है, लेकिन इससे पूरे शहर की आफत हो रही है। कई निचले बस्तियां में नदी नाले उफान पर होने और ड्रेनेज सिस्टम चोक होने के चलते पानी घरों में घुस रहा है। अब शहरवासी यही चाह रहे हैं कि ये आफत थम जाए। गुरुवार को भी सुबह से ही कभी हल्की तो कभी तेज बारिश का सिलसिला चलता रहा। बीच बीच में एक दो बार तो सूरज के भी दर्शन हुए, लेकिन चंद मिनटों के लिए। दोपहर में तो ऐसी धुआंधार बारिश हुई कि फिर अनेक सड़कों पर जलजमाव हो गया। गलियां मानो नदियां बन गई। RUB के नीचे कई स्थानों पर पानी जमा हो गया। मौसम विभाग ने शाम 5:30 बजे तक शहर के 52 मिलीमीटर बारिश दर्ज की। उसके बाद भी रुक रुक कर रिमझिम बारिश होती रही। जिले में इस सीजन में 1 जून से 14 जुलाई की सुबह तक 458 मिलीमीटर बारिश दर्ज की जा चुकी है। शहर में अंबाझरी, गोरेवाड़ा तालाब ओवरफ्लो हो चुके हैं। फुटाला का जलस्तर काफी ऊपर आ गया है। अन्य तालाबों में भी बड़े पैमाने पर पानी भरने लगा है। जिला परिषद अध्यक्ष व उपाध्यक्ष के कार्यकाल की अवधि को बढ़ाने के राज्य सरकार के निर्णय को चुनौती देते हुए उपाध्यक्ष सुमित्रा कुंभारे व सत्ता पक्ष नेता अवंतिका लेकुरवाले ने हाईकोर्ट में निर्णय को स्टे देने की मांग की याचिका दायर की थी। गुरुवार को हुए मामले पर सुनवाई में सरकारी पक्ष ने जवाब दाखिल करने के लिए एक दिन का समय मांगा। अगली सुनवाई आज हो रही है। जिला परिषद के विद्यमान पदाधिकारियों का 2.5 वर्ष का कार्यकाल 17 जुलाई को समाप्त हो रहा है। चूंकि अध्यक्ष पद आरक्षण के लिए रोस्टर निकाला जाना है, लेकिन उपाध्यक्ष पद व पंचायत समितियों के उपसभापति के लिए रोस्टर की जरूरत नहीं है। इसलिए जिलाधिकारी ने 16 जुलाई को उपाध्यक्ष व उपसभापतियों के चुनाव का कार्यक्रम घोषित कर दिया था, लेकिन राज्य सरकार ने विद्यमान पदाधिकारियों की कार्यावधि अगले आदेश तक बढ़ाने का आदेश जारी किया था। उस आदेश को स्थगित करने की मांग को लेकर नागपुर जिला परिषद में सत्ताधारियों ने ही हाईकोर्ट की नागपुर खंडपीठ में याचिका दर्ज की। मांग की गई है कि उपाध्यक्ष का चुनाव समय पर लिया जाए। याचिकाकर्ताओं की ओर से एडवोकेट देवेंद्र चौहान ने पक्ष रखा।
जिले में कोरोना संक्रमण तेजी से फैल रहा है। 24 घंटे के भीतर कुल 140 नए संक्रमित मिले। इनमें सिटी में सबसे अधिक 110 और ग्रामीण इलाकों के 30 संक्रमितों का समावेश है। वहीं 115 कोरोना संक्रमित मुक्त भी हुए। जिले में कुल 1745 नमूनों की जांच की गई थी। फिलहाल जिले में 967 एक्टिव मामले हैं। इनमें 943 होम आइसोलेशन में रहकर इलाज कर रहे हैं, जबकि 24 मरीजों को विविध अस्पतालों में भर्ती किया गया है। अब अस्पतालों में भर्ती होने वाले मरीजों की संख्या बढ़ रही है। पिछले सप्ताह की तुलना में इस सप्ताह संख्या बढ़ने से डॉक्टरों ने भी सतर्कता बरतने की अपील की है। 10 महीने के बच्चे का लीवर ट्रांसप्लांट कर सिटी के डॉक्टरों ने एक और उपलब्धि हासिल की है। मोहम्मद अब्बास नाम का बच्चा बिलियरी एट्रेसिया नामक बीमारी से पीड़ित था। जन्म से पित्ताशय और पित्त से निकलने वाली नसें पूरी तरह विकसित नहीं हुई थी। इससे बच्चे का लीवर खराब हो गया। पीलिया के साथ ही पेट में पानी भर जाने से पाचन तंत्र बिगड़ गया। उसका वजन मात्र 6 किलो था। न्यू एरा हॉस्पिटल के डॉक्टरों ने सफल ऑपरेशन कर लीवर ट्रांसप्लांट किया। ऑपरेशन करीब 16 घंटे तक चला। 10 वर्ष के बच्चे का लीवर ट्रांसप्लांट मध्य भारत में पहली बार किए जाने का दावा डॉक्टरों ने किया है। अब्बास के परिजनों ने उम्मीद छोड़ दी थी कि उनका बच्चा जीवित रहेगा। डॉक्टर राहुल सक्सेना ने जांच के बाद ऑपरेशन करने का चुनौतीपूर्ण निर्णय लिया। Doctor Sahil Bansal, doctor Ayushman Jejani, doctor Nishu Bansal, doctor Swapnil Bhishikar और डॉक्टर आनंद भूतड़ा सहित 8 डॉक्टरों की टीम तैयार की गई। माता पिता का ब्लड ग्रुप बच्चे से मेल नहीं खाने की वजह से मौसी ने लीवर डोनेट करने की सहमति दी। ट्रांसप्लांट के बाद बच्चे को 2 हफ्ते में ही छुट्टी दे दी गई। अब वह पूरी तरह से स्वस्थ है। गुरुवार की दोपहर आसीनगर जोन अंतर्गत कमाल चौक के दुकानदारों में उस समय हड़कंप मच गया जब NADS की कार्रवाई में बुक डिपो से प्रतिबंधित प्लास्टिक कैरी बैग जब्त किए जाने की खबर आग की तरह फैल गई। केंद्र और राज्य सरकार द्वारा प्रतिबंधित प्लास्टिक कैरी बैग को लेकर कार्रवाई करने के निर्देश देने के बाद मनपा ने इसे अभियान के रूप में शुरू किया। अभियान के तहत अब तक कई दुकानों पर दस्तक दी गई, किंतु पहली बार आसीनगर जोन में पुस्तकों की दुकानों को भी खंगाला गया। पुस्तकों की दुकान में भी प्रतिबंधित प्लास्टिक कैरी बैग मिलने पर दस्ते ने मेयर्स कृष्णा बुक डेपो के मालिक विजय कुमार पर 5000 रुपए का जुर्माना लगाया। गुरुवार को दस्ते ने कुल 7 जोन में कार्रवाई की, जिसमें 10 प्रतिष्ठानों से 50,000 रुपए का जुर्माना वसूला गया। सूत्रों के अनुसार मनपा की ओर से भले ही प्रतिबंधित प्लास्टिक कैरी बैग को लेकर अभियान के तौर पर कार्रवाई शुरू की गई हो, लेकिन अभी भी कई जगहों पर चोरी छिपे कैरी बैग का इस्तेमाल हो रहा है। बताया जाता है कि नए ग्राहकों द्वारा कैरी बैग मांगने पर दुकानदार इनकार कर देते हैं, लेकिन पहचान के ग्राहकों को बेखौफ कैरी बैग उपलब्ध कराया जा रहा है।
कोरोना की तीसरी लहर पूरी तरह से नियंत्रण में आने के बाद भी अब लगातार कोरोना बाधितों की आंकड़ों में उछाल आया है। लगातार बढ़ती संख्या को देखते हुए स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव को लेकर केंद्र सरकार ने बूस्टर डोज मुफ्त में देने का निर्णय लिया है। केंद्र सरकार के इस फैसले का पालन करते हुए अब राज्य सरकार और स्थानीय निकायों ने भी शुक्रवार से 75 दिनों तक बूस्टर डोज मुफ्त देने की घोषणा की। इसके लिए मनपा शहर के प्रत्येक जोन में वैक्सीनेशन सेंटर पर इसकी सुविधा प्रदान करेगी। बताया जाता है कि गत कुछ दिनों से भले ही वैक्सीनेशन सेंटर कम रहे हो, लेकिन अब बूस्टर डोज के लिए सेंटर भी बढ़ाए गए हैं। उल्लेखनीय है कि अब तक कोविशील्ड और कोवैक्सीन का डोज देने के लिए अलग अलग दिन निर्धारित किए गए थे। 3-3 दिन दोनों वैक्सीन के लिए निर्धारित किए गए थे, किंतु अब मनपा के सभी केंद्रों पर सुबह 9 से दोपहर 4 बजे तक कोविशील्ड पूरे सप्ताह तथा कोवैक्सीन का सोमवार से शुक्रवार तक बूस्टर डोज मिल सकेगा, जबकि शनिवार को 12 से 14 वर्ष आयु के बच्चों को कार्बोवैक्स का बूस्टर डोज दिया जाएगा। 18 वर्ष से अधिक उम्र के जिन्होंने 6 माह पूर्व दूसरा डोज लिया है, उन सभी को बूस्टर डोज निःशुल्क दिया जाएगा। यातायात पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर 2150 वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर 2,55,000 रुपए का जुर्माना वसूला। मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत 6 मामलों में 6 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे 7,500 रुपए का सामान जब्त किया गया। इसी तरह जुआ अधिनियम के अंतर्गत 3 मामलों में 6 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे 7,500 रुपए का सामान जब्त किया गया है। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से नागपुर सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो नागपुर हलचल में आज इतना ही। कल फिर मिलेंगे। देखते रहिए VKB news. नमस्कार।